हेलो बच्चो, कैसे हो आप सब, I hope you all are fine, आज मैं आपको हिंदी की एक नई कहानी सुनाऊंगी, लाल जी, शेर की कहानी, तो आईए शुरू करते हैं, जंगल का राजा, शेर, वो बहुत ताकतवर था, और बार-बार जानवरों को पकड़ कर उन्हें मार कर उनका शिकार करता था, जब भी वो जंगल में इधर उधर कहीं घूमने जाता, तो जंगल के सभी जानवर उससे डरते और वहां से भाग जाते, एक बार जंगल में शेर को एक लॉम्डी मिली, शेर ने लॉम्डी से कहा, लॉम्डी, क्या तुम मुझे इस जंवरों के रहने की जगा बताओगी, क्या तुम मेरी मदद करोगी? लॉम्डी ने ऐसा ही किया, और लॉम्डी ने शेर को सभी जानवरों की रहने की जगा बताई, शेर इस तरह जंवरों को पकड़ कर मार करा और खाता रहा, एक दिन जंगल में दुबारा से शेर ने जंगल के सभी जानवर मेरे बारे में क्या सोचते हैं लॉमडी ने ऐसा ही किया लॉमडी जगा जगा गई और जानवरों को देखा और उनकी बातों को सुना और आकर शेर से कहा जंगल के राजा शेर जंगल के सभी जानवर आपके बारे में पहुत पहुत कुछ बोलते हैं व शेर बड़ा खुश हुआ और शेर ने लॉमड़ी से कहा अच्छा ऐसी बात है तो आज तो मुझे लॉमड़ी की बिना मदद के ही खरगोश मिल गया चलो इसका शिकार करता हूँ जैसे ही राजा ने खरगोश को पकड़ा दूर से एक हिरन शेर को देख रहा था और उसने खरगोश की जान बचानी चानी तरफ आकरशित किया और तेजी से भागने लगा शेर ने मन ही मन सोचा ये तो चोटा सा खरगोश है चलो हिरन के पिछे भागता हूँ हिरन इतनी तेजी से भागा कि शेर के हाथ में ना आ पाया और हिरन भाग गया शेर ने मन में सोचा ओहो आज तो बिनाहिरन के ही काम चलाना पड़ेगा चलो वापस खरगोश से ही काम चलाता हूँ जब वो खरगोश के पास पहुँचा तो देखा वहां से खरगोश भी भाग चुका है वो बड़ा दुखी हुआ और उसे अपनी गलती का बहुत पच्चतावा हुआ तो देखा बच्चो इस कहानी से हमें क्या सिक्षा मिली हमें कभी लालच नहीं करना चाहिए लालच के कारण हमारे पास जो है हम उसे भी खो सकते हैं जैसे शेर ने लालच किया उसने खरगोश को छोड़ा और हिरन के पीछे भागा लेकिन ना तो उसे हिरन मिल पाया और ना ही उसे खरगोश और विचारा भूका ही रह गया धन्यवाद